हेलो दोस्तों, आपका बहुत ही स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल revingengine में। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसी गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आपको Nexa में मिलती है और जिसकी प्राइस लगभग 5 लाख रुपए है और ये बहुत ही वैल्यू फॉर मनी गाड़ी है आप लोगों के लिए। तो जी हम बात कर रहे हैं Maruti Suzuki Ignis के Base Varient Sigma के बारे में। तो आज हम इसके डिटेल रिव्यू आपके सामने करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल में। तो यहाँ पर आपको क्रोम ग्रिल मिलती है, इसमें बीच में आपको Maruti Suzuki का लोगो मिलता है, नीचे आपको एक सिल्वर कलर की स्किड प्लेट मिलती है, यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प्स मिलते हैं, आपको फॉग, फॉग लैम्प्स की प्लेसमेंट मिलती है, लेकिन आपको फॉग लैम्प्स नहीं मिलते हैं इस गाड़ी में, आपको इसको एक्सेसरीज के तौर पर लगवाना पड़ेगा। और अब बात करें गाड़ी के साइड प्रोफाइल की, तो सबसे पहले हम बात करते हैं गाड़ी के डायमेंशंस की। यहाँ पर जो आपको गाड़ी की लेंथ मिलती है वो है three seven double zero M M, गाड़ी की विड्थ है one six nine zero M M, गाड़ी की हाइट है one five nine five M M, गाड़ी का व्हील बेस है two four three five M M, और आपको गाड़ी में एक सौ अस्सी एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। यहाँ पर आपको बॉडी कलर्ड डोर हैंडल्स और ओ आर वी एम्स मिलते हैं, जो कि Base Varient के हिसाब से काफ़ी अच्छा फीचर है, क्योंकि आपको Base Varient में बॉडी कलर्ड डोर हैंडल्स और ओ आर वी एम्स नहीं मिलते हैं कहीं भी ऐसी सेगमेंट की गाड़ियों में। और Base Varient होने के बावजूद भी आपको यहाँ पर फिफ्टीन इंचेस के स्टील व्हील्स मिलते हैं। इनका जो टायर प्रोफाइल है वो है one seventy five by sixty five R fifteen का। आपको इस गाड़ी का साइड लुक बहुत ही कोर्की और फंकी देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी लोगों को पसंद भी आया है और काफ़ी लोगों को पसंद नहीं भी आया है। पर्सनली मुझे ये लुक काफ़ी अच्छा लगता है इस गाड़ी में दिखने में। और अब बात करें गाड़ी के रियर प्रोफाइल की, तो यहाँ पर भी वही सेम है कि आपको बहुत ही कोर्की और फंकी लुक देखने को मिलता है गाड़ी में पीछे भी, जो कि पर्सनल चॉइस है हर किसी की, किसी को पसंद आ सकता है, किसी को पसंद नहीं भी आ सकता है। यहाँ पर आपको हेलोजन टेल लाइट्स मिलती हैं, आपको नीचे रिफ्लेक्टर्स मिलते हैं, आपको यहाँ पर फोर पॉइंट पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, आपको कोई कैमरा नहीं मिलता है क्योंकि ये बेस मॉडल है। आपको Maruti Suzuki का लोगो मिलता है, इग्निस की बैजिंग मिलती है और आपको नीचे भी सिल्वर कलर की स्किड प्लेट देखने को मिलती है। और बात करें गाड़ी के बूट स्पेस की, तो यहाँ पर आपको टू सिक्सटी लीटर्स का बूट स्पेस देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी सफिशिएंट है लॉन्ग ट्रिप्स के लिए भी। और अब बात करें गाड़ी के फ्रंट डोर की, तो यहाँ पर आपको फ्रंट टू पावर विंडोज़ मिलती हैं, गाड़ी को लॉक अनलॉक करने का बटन मिलता है, विंडो लॉक का बटन मिलता है, आपको स्पीकर की प्लेसमेंट देखने को मिलती है और आपको वन लीटर का बॉटल होल्डर भी देखने को मिलता है और आपको एक सिल्वर कलर का ग्रैब हैंडल भी देखने को मिलता है। और अब बात करते हैं गाड़ी की फ्रंट सीट्स की, तो आपको बहुत ही कंफर्टेबल सीट्स मिलती हैं यहाँ पर। आपको यहाँ पर एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिलते हैं और जो गाड़ी की सीट्स का कलर है वो आपको ब्लैक फिनिश में देखने को मिलेगा। और अब बात करें गाड़ी के डैशबोर्ड की, तो यहाँ पर आपको फुल ब्लैक डैशबोर्ड देखने को मिलेगा, जबकि इसके टॉप वेरिएंट्स में, मतलब इससे एक ऊपर वेरिएंट्स से आपको डुअल टोन देखने को मिलता है, जिसमें आपको ब्लैक और वाइट कलर देखने को मिलता है, जो कि मेरे ख्याल से कुछ ज़्यादा खास दिखता नहीं है, वो काफ़ी जल्दी गंदा भी हो जाता है। इससे अच्छा तो आपको यहाँ पर फुल ब्लैक डैशबोर्ड देखने को मिलता है सिर्फ Base Varient में ही।
यहाँ पर आपको बहुत ही फंकी लुक देखने को मिलता है, जैसे कि पूरा गाड़ी का थीम है। बीच में आपको कोई सिस्टम देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि ये Base Varient है। आप बाहर से कोई भी सिस्टम लगवा सकते हैं। नीचे आपको मैनुअल एसी के कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं और आपको बहुत ही शानदार स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है। बात करें गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तो आपको बहुत ही बेसिक और सिंपल क्लस्टर देखने को मिलता है यहाँ पर, जिसमें आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो सारी मिल जाती है, लेकिन आपको कोई टैकोमीटर देखने को नहीं मिलता है, जो कि मेरे ख्याल से बहुत ही ख़राब बात है। मारुति अपने गाड़ी के हर Base Varient में टैकोमीटर को निकाल देती है। और अब बात करें गाड़ी के रियर डोर की तो यहाँ पर आपको वन लीटर का बॉटल होल्डर मिलता है, आपको पीछे मैनुअल विंडोज़ देखने को मिलती हैं और आपको पीछे के डोर में स्पीकर की प्लेसमेंट देखने को मिलती है। और अब बात करें पीछे की सीट्स की तो यहाँ पर भी आपको बहुत ही कंफर्टेबल सीट्स देखने को मिलती हैं पीछे। यहाँ पर आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिलते हैं गाड़ी में, जो कि Base Varient के हिसाब से ठीक ही है, लेकिन एडजस्टेबल दे देते तो ज़्यादा अच्छा होता। लेकिन यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा हेडरूम और लेग रूम देखने को मिलता है गाड़ी में। और अब बात करें गाड़ी के इंजन की तो यहाँ पर आपको एक 1.2 लीटर का K twelve B petrol engine देखने को मिलता है, जो कि आपको मारुति की पहले की गाड़ियों में मिला करता था। इसको बी एस सिक्स कंप्लाइंट कर दिया गया है। ये मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है एटी टू पी एस की और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है one hundred thirteen N M का। इस इंजन से आपको सत्रह से उन्नीस के एम पी एल का माइलेज आराम से देखने को मिल जाएगा। और अब बात करें इस गाड़ी की प्राइस की, जो कि आप यकीनन सुन के चौंक जाएंगे। इस गाड़ी की प्राइस है सिर्फ पाँच लाख दस हज़ार रुपये एक्स शोरूम, और ये ऑन रोड आपको मिल जाएगी पाँच सत्तर से पाँच अस्सी के बीच में आराम से। तो ये मेरे लिए बहुत ही वैल्यू फॉर मनी गाड़ी है और मैं सभी लोगों को यही गाड़ी प्रेफर करूँगा वैगनआर, स्विफ्ट और सिलेरियो के ऊपर, क्योंकि इसमें आपको बहुत ही सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जो कि आपको दूसरी गाड़ियों के Base Varient में नहीं मिलते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में तो बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस तुरंत मिल सकें। Thank you. जय हिंद।